अस्सलाम वालेकुम। अॼु जेको आहे टियों सबक आहे असांजो स्टिचेस सिखण जो, embroidery stitches सिखण जो। आज तीसरा सबक है और इससे पहले दो सबक में हम ये चेन स्टिच और स्टेम स्टिच सीख चुके हैं। आज ये मैंने जो लाइनें ड्रॉ की हैं इस पर हम बनाएंगे बखिया स्टिच, बखिया टांका, बखियो, ठीकु आहे। ऐं असां अंग्रेज़ी में हिनखे चवंदासीं Back stitch. ऐं इन जे लाइ बि असां हिन गोले जो सिंगल धाॻो इस्तेमाल कंदासीं। इस गोले का एक तार हम लेंगे और हिनखे असां शुरू कंदासीं बिल्कुल तरे खां, नीचे से शुरू करेंगे, ऐसे यहाँ से निकालें, जो एंड है बिल्कुल हमारी लाइन का वहाँ से हम इसको निकालेंगे। और उसके साथ ये देखिएगा गौर से, थोड़ा आगे से हम सुई को कपड़े में डाल रहे हैं, स्पेस छोड़ के फिर इसको हम थोड़ा सा निकाल लेंगे, ठीक है। ईअं असांजो ही हिकिड़ो टाको हिते ठही पियो आहे, एक टांका हमारा यहाँ बन गया है। अब करना क्या है कि ये जो टांका है पहले वाला, इसके ऊपर से इसको सुई को अंदर डालेंगे और थोड़ा सा आगे से निकालेंगे। ये धागा जो है बीच में होना चाहिए, इधर भी स्पेस है, इधर भी स्पेस है। ये आप देख सकते हैं कि यहाँ भी सुई और धागे के बीच में स्पेस है, यहाँ भी सुई और धागे के बीच में स्पेस है। इसको फिर इसको अंगूठे की मदद से पकड़ लें ताकि धागा उलझे नहीं। ऐं हिनखे ॾिसो, वरी ही जेको असां टाको हणियो आहे हिन जे मथां चोटीअ मां असां हिन सुईअ खे अंदरि विझंदासीं ऐं धागे खे छॾे थोरो अॻियां खां कढंदासीं ऐं हिन धागे खे असां झलींदासीं आङूठे सां, सुईअ खे छिकींदासीं, हे असांजो टाको लॻी वियो। अहिड़ी तरह सां सभु टाका लॻंदा। पहिरें वारे टाके जे मथां चोटी मां सुई हेठि विझो, ही वारो धाॻो जेको आहे इहो छॾियो, उन खां थोरो अॻियां हिनखे असां कढंदासीं, हिन धागे खे असां झलींदासीं आङूठे सां ऐं सुईअ खे छिकींदासीं। इसी तरह करते जाएंगे। जो पहला टांका जो लगा हुआ है उसके ऊपर उसकी चोटी में से इसको हम निकालेंगे, धागा छोड़ेंगे बीच में, ठीक है। इसको पकड़ लेते हैं हम अंगूठे से, थोड़ा आगे से हमने सुई निकाली है, इसको खींचते, तो ऐसे करते जाएंगे। आप खुद देखें कि ये बखिया सा बन रहा है। जीअं सिलाई मशीन जो बखियो हूंदो आहे, जीअं टाको हूंदो आहे बखिए जो, उअं ई थो ठहे। इहो सेम ईअं असां कंटिन्यू हिनखे कंदा वेंदासीं। ऐं हीउ बि घणो करे आउटलाइंस जे लाइ ठहंदो आहे। किसी भी चीज़ की आउटलाइन बनाने के लिए ये स्टिच जो है वो ज़्यादा इस्तेमाल होता है। इंशाल्लाह मेरी कोशिश होगी कि मैं आगे आपको वो भी चीज़ें भी सिखाती जाऊं कि इसको हम कहाँ कहाँ किस किस तरह से यूज़ कर सकते हैं, तो वो आपको ज़्यादा समझ में आएगा। तव्हां ॾिसंदव जीअं मूं शुरू में थोरो स्लो तव्हांखे सम्झायो आहे, उनखे ई मां थोरो फास्ट कंदी थी वञा।
अच्छा, जो बाकी जो धागों धागों की किस्में हैं ना, उसको हैंडल करना नए सीखने वाले के लिए थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि दो तार या तीन तार से embroidery करना, उसमें फिर धागा खिसकता है, उसको हैंडल करना, उसको काबू करना और फिर एक अच्छा काम करना उसके साथ फाइन फिनिशिंग के साथ मुश्किल है। इसीलिए मैंने कहा है कि जब आप सीख रहे हो तो इस तरह कलर्स के दो तीन गोले आप ले लें और उसी के साथ काम जो है वो कंटिन्यू करें। ठीकु आहे? त जेको नओं सिखंदो हूंदो उन जे लाइ ॿ या टे तंदूं हैंडल करणु उहो ॾाढो मुश्किल कमु आहे। तंहिंजे करे ज़रूरी आहे त उहो हिकु तंद सां कमु करे, हिकु धाॻे सां। हाणे हिनखे हितां विझूं था असां ऐं हीउ असांजो थी वियो हिते लाइन कंप्लीट। हाणे असांखे हिते अचिणो आहे आगे जाने के लिए। अच्छा, इसकी पीछे से शक्ल ये होगी। इस टांकों में से, इन टांकों में से हम इसको धागे को गुजारते हुए जाएंगे जहाँ तक हमें नीचे आगे काम करना है। यहाँ तक आ गए और फिर हम देखिए सुई को यहाँ से निकालते हैं। ठीक है, सेम उहो ई प्रोसेस। हिकिड़ो टाको हणूं था पहिरियों, हीउ ॾिसो जेको टाको हणियो उनजे मथां उनजे चोटीअ मां हिनखे कढूं था थोरो अॻियां खां, हीउ धाॻो विच में छॾींदासीं। ठीकु आहे, हिन ते असां आङूठो रखूं था धाॻे ते जीअं घुंझिजे न। जो पहले टांका लगाया उसके टॉप में से सुई को अंदर डालेंगे, इस धागे को छोड़ते हुए थोड़ा सा आगे से हम इसको निकालेंगे और इस धागे को हम अंगूठे की मदद से पकड़ लेंगे। इससे ये होगा कि धागा जो है वो उलझेगा नहीं। इहो सेम असां तरीक़ो कंदा वेंदासीं। ही ॾाढो आसान ऐं ख़ूबसूरत टाको आहे ऐं कम में जेको आहे ॾाढो मददगार आहे embroidery में, मुख़्तलिफ़ शयूं ठाहिण में, मुख़्तलिफ़ भरत जा क़िस्म जेके आहिनि भरण में, गज आहिनि ऐं आम कचो टाको आम embroidery में ही इलाही हेल्पफुल आहे। तो आप अगर अपने पास दो तीन गोले डिफरेंट कलर्स के, छः गोले छः कलर्स के लेके रख लें तो ये बहुत हो जाएंगे सीखने के लिए। उसमें से आप बहुत सी चीज़ें बना भी सकते हैं। ठीकु आहे, सो ही असां हिनखे कयूं था कंप्लीट लाइन। तव्हां सिखण जे लाइ भली सिधी कढो ऐं जेकॾहिं तव्हां एॾा कॉन्फिडेंट आहियो त तव्हां भले थोरी डिज़ाइन वारी लाइन भी कढी था सघो। ये देख लें, अब इसको हम यहाँ से अंदर डाल रहे हैं। यहाँ पे हम टाका टांका लगा के तोड़ नहीं रहे धागे को, क्योंकि अभी हम इसके साथ काम कर रहे हैं। हाणे वरी असांखे हिते वञिणो आहे त असां हिकदम पोयां जेको आहे मुख़्तलिफ़ टाकनि मां धाॻे खे गुज़ारींदासीं, जीअं हिकिड़ो वॾो बदनुमा धाॻो नज़र न अचे। वो बहुत बुरा लगेगा एक लंबा टांका अगर बीच में होगा तो। यहाँ तक आ गए और फिर ये वाली लाइन हम कंप्लीट करेंगे। सुई निकालें यहाँ से, ये देखें एक स्पेस छोड़ के, यहाँ से भी स्पेस छोड़नी है, स्पेस छोड़ के सुई डालनी है, फिर स्पेस छोड़ के सुई निकालनी है। ठीकु आहे। ऐं हाणे हिकु टाको जॾहिं असांजो लॻी वियो त उनजे टॉप मां, उन चोटीअ मां सुई अंदरि विझो ऐं थोरो अॻियां खां कढो ऐं हिन धाॻे खे कंटिन्यू हैंडल करिणो आहे हिन अंगूठे सां।
इलाही इंटरेस्टिंग कमु आहे, तव्हां नंढियूं नंढियूं शयूं पंहिंजूं भरे सघो था। सिंपल embroidery सां कुशन कवर, विहाण जा कवर ऐं मैट्स आहिनि, नंढा नंढा कोस्टर्स आहिनि, इलाही कुझु तव्हां ठाहे सघो था हिन स्टिच में। माँ त पूरी क्विल्ट हिन स्टिच सां ठाहे चुकी आहियाँ। वो डिज़ाइन जो है, जो क्रिएटिविटी है, वो आपके जहन पे भी डिपेंड करती है। थोड़ा सा मैं फ्रेम को घुमा रही हूँ क्योंकि इस तरफ से मुश्किल हो रहा था, और फ्रेम होता ही इसलिए है कि आपके हाथ में कपड़ा जो होल्ड किया हुआ है उसको आसानी से आप इधर से उधर घुमा भी सकें, और फिर आपका जो ये जिस कपड़े पे आप बना रहे हैं उसमें झोल नहीं आता embroidery में। फ्रेम हुजणु ज़रूरी आहे, इन सां छा थींदो जो तव्हांजे उन में भरत में घुंज न थींदो। ठीकु आहे, हीअ हाणे हिते थींदो फिनिशिंग हिनजी। धाॻो हेठां कढूं था। हाणे असां कमु ख़तमु कयो आहे, इन जे लाइ असां हिनखे धागे में टाका हणंदासीं। ठीक है, क्योंकि अभी हम इसको ख़त्म कर रहे हैं इसलिए धागे में टाँके लगाएंगे, इसको काट लेंगे। अगर आपको समझ में आया हो, वीडियो अच्छी लगी हो तो मुझे ज़रूर बताइए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। ठीकु आहे, सो ॿुधाइजो त तव्हांखे सम्झ में अचे थो, सही तरह ॾिसण में अचे थो, मुंहिंजो कैमरा हिनखे तव्हांखे सही तरह ॾेखारे रहियो आहे, सम्झ में आयो आहे। ठीकु आहे, ख़ुशि हुजो, आबाद हुजो, पंहिंजी ॿोलीअ सां प्यार कयो, पंहिंजे टाइम जो सही इस्तेमालु कयो। अलाह तव्हांखे ख़ुशि रखे। वरी हिकिड़े ॿिए टाके सां मिलंदासीं, तेसि ताईं इजाज़त, अलाह वाही।